आज मैं आपको परफेक्ट Pakistani Sleeves की कटिंग और स्टिचिंग शेयर करूंगी और इसकी sleeves design भी आपके साथ शेयर करूंगी। इसकी कटिंग के लिए देखिए मैंने इस तरीके से कपड़ा लिया है डबल फोल्ड। अब इसको एक कोने से पकड़ के हमें कोन शेप में इसे फोल्ड करना है। अब देखिए ये नीचे से जो है ये sleeves का वॉल्यूम है और यहाँ से जो बंद है यहाँ से हमें sleeves की लंबाई मेज़र करनी है। sleeves की तैयार लंबाई मुझे 17 इंच चाहिए तो उसमें मैंने 1 इंच ऐड किया है, 18 इंच पे ये निशान लगा है। ये sleeves की लंबाई का निशान है। अब sleeves की चौड़ाई जितनी भी आपको रखनी है, यहाँ मेरी मेज़रमेंट में ये 9.5 इंच है तो 9.5 इंच पे मैंने ये निशान लगाया है। अब जो हमने चौड़ाई में निशान लगाया है वहाँ पर इस तरीके से 3.5 इंच ड्रॉप करें और वहाँ तक हमें स्लीव कैप का निशान लगाना है। अब देखिए नीचे स्लीव के ओपन साइड से लेके स्लीव कैप तक हमें इन दोनों निशानों को जोड़ना है। यहाँ से स्लीव का वॉल्यूम इस तरीके से रहेगा। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। Pakistani Sleeves या अम्ब्रेला sleeves की परफेक्ट कटिंग इस तरीके से होती है। अब देखिए यहाँ पे साइड में जो जॉइंट आएगा उसको हमें बाकी बचे हुए कपड़े में से निकालना है। देखिए कपड़े को मैंने सीधा रखा है, जिस शेप में जॉइंट है उस तरीके से इस कपड़े के ऊपर ये स्लीव सेट करें और इसकी कटिंग कर लें। ये स्लीव का जो जॉइंट है वो भी हमने कट कर लिया है। अब देखिए Pakistani Sleeves को नीचे से फोल्ड करने के लिए चौड़ा बेल्ट लगाना पड़ता है, तो जिसके लिए मैंने ये 5.5 इंच लंबी पट्टी ली है। इसको चौड़ाई में हमें स्लीव के वॉल्यूम के हिसाब से लेना है। इसके ऊपर sleeves को अच्छे से रखें। अब देखिए जिस शेप में यहाँ नीचे से हमने कटिंग की है उसी शेप में हमें ये पट्टी कट करनी है और इसे करीब 2.5 इंच चौड़ा रखना है। देखिए ये अम्ब्रेला sleeves होती हैं तो नीचे से ये हल्की सी गोलाई में तैयार होती हैं, तो इसमें आप बिल्कुल सीधी पट्टी नहीं ले सकते। तो इस तरीके से हमें सेम शेप में ये पट्टी चौड़ी कट करनी होती है। अब sleeves में हम ये लेस लगाएंगे, तो लेस लगाने से पहले जो साइड से जॉइंट है वो जॉइंट कर लें। लेस लगाने के लिए sleeves को सीधा रखें, कपड़े को मैंने सीधा रखा है। अब यहाँ करीब आधा इंच कपड़ा छोड़ के और इस तरीके से हाफ प्रेशर फुट का यूज़ करके और पूरे में ये लेस लगा दें।
बिल्कुल किनारी पर सिलाई लगानी है। अब लेस लगाने के बाद जो हमने चौड़ा पट्टा इसका कट किया है उसको इसके ऊपर रखें। अब इसको घुमाएं। अब देखिए जो सिलाई दिख रही है बिल्कुल उसी सिलाई के ऊपर हमें दूसरी सिलाई लगाकर इन दोनों को आपस में जोड़ना है। अब हम इस पट्टी को पूरा पीछे की तरफ घुमाएंगे। देखिए लेस पूरी अच्छे से यहाँ पर फिक्स हो चुकी है सफाई के साथ। अब ये जो चौड़ी पट्टी है इसको हम ऊपर की तरफ से फोल्ड करके इस तरीके से और एक बार आयरन करेंगे। आयरन करने के बाद इस तरीके से किनारे पर सिलाई लगाकर ये sleeves design, Pakistani sleeves design तैयार कर लें। देखिए इस तरीके से ये अम्ब्रेला sleeves तैयार होती हैं। आपको मेरा ये sleeves design और कटिंग और स्टिचिंग का स्टाइल कैसा लगा, लाइक शेयर कमेंट करके ज़रूर बताएं। इस कुर्ती का जो नेक डिज़ाइन है वो मैंने लास्ट वीडियो में शेयर किया था, इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। Thank you for watching this video.